पटना में बाढ़ ने भयानक तबाही मचा दी है। हालत ये है कि जो सुशील मोदी हैं वहाँ के डिप्टी चीफ मिनिस्टर, उनको तीन दिन बाद घर से रेस्क्यू किया गया है। जो शारदा सिन्हा है, बड़ी सिंगर, वो अपने घर से ट्वीट कर रही हैं कि उन्हें कोई आके बचाए, कि वाकई में हैरतअंगेज बात है। और ऐसे में सीएम नीतीश कुमार पहले एक नक्षत्र को दोषी ठहराते हैं, हथिया नक्षत्र का नाम लेते हैं। उसके बाद जो अश्विनी चौबे हैं केंद्रीय मंत्री, वो कहते हैं हथिया नक्षत्र इसके लिए जिम्मेदार है। तो लालू यादव के बेटे तेजस्वी यादव ट्वीट करके बाकायदा मजाक उड़ाते हैं कि आप, और सही सवाल भी उठाते हैं कि आप एक नक्षत्र को दोषी कैसे ठहरा सकते हैं, आपकी व्यवस्था क्या है, आपका प्रशासन फेल हो चुका है। ऐसे में लोगों में ये सोशल मीडिया पे चर्चा चल रही है कि हथिया नक्षत्र होता क्या है और क्यों इसको जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, क्यों सरकार इस हथिया नक्षत्र के पीछे छुपकर एक तरह से अपने को बचाने की कोशिश कर रही है। तो हमने थोड़ा सा बात की, पता किया कि हथिया नक्षत्र आखिर होता क्या है। अगर आप नक्षत्र की बात करेंगे तो पहले मैं आपको बता दूं कि जो नक्षत्र होते हैं, जैसे राशि होती हैं, बारह राशियां होती हैं, सत्ताईस नक्षत्र होते हैं। और जो खगोल विज्ञान में और ख़ासतौर पे भारतीय जो सिस्टम है उसमें ये माना जाता है कि आमतौर पे ऋषि मुनियों ने आकाश को बारह भागों में बांटा और ये सूर्य के रास्ते में जो आते हैं उस तरह से बारह राशियां बन जाती हैं, उन्हें बारह पार्ट में बन जाता है। ऐसे ही तारों का समूह नक्षत्र कहलाता है और वो तारों के समूह अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग ऐसे सत्ताईस नक्षत्र ढूंढे गए हैं। वो अलग-अलग तारों के समूह हैं। जिस हथिया नक्षत्र की बात हो रही है वो तेरहवां नक्षत्र है और कहा जाता है कि हस्त नक्षत्र उसका नाम होता है, जिसको ये हथिया नक्षत्र बोलते हैं बिहार में, जो नीतीश कुमार ने बोला। और ऐसा नहीं है कि जो उन्होंने कहा वो बिल्कुल ही गलत है। मैं आपको अखबार की कटिंग दिखा सकता हूँ। ये अखबारों की, वहाँ के हिंदी अखबारों की कटिंग्स हैं। वहाँ पे इंतज़ार रहता है कि हथिया नक्षत्र आएगा तो बारिश अच्छी होगी। आमतौर पे ये माना जाता है हथिया नक्षत्र जब भी आता है तो बारिश होती है। और इस इसकी वजह ये मानी जाती है कि जब ये जो पौराणिक कथाओं में लिखा हुआ है कि जब गंगा को स्वर्ग से धरती पर भागीरथ लेके आए थे तब हथिया नक्षत्र था, हस्त नक्षत्र था, तो ऐसे में उस दौरान बारिश ज़्यादा होती है, ये माना जाता रहा है, शुरू से ही माना जाता रहा है, कोई अभी की बात नहीं है, इसलिए मीडिया रिपोर्ट्स भी छपती रही हैं। ऐसे में शुरुआत में नीतीश कुमार ने ये समझा होगा या खुद को बचाने की कोशिश की होगी। और कैसे चंद्रमा जब घूमता है अपनी परिधि पे तो सत्ताईस दशमलव तीन दिन कुछ होते हैं, तो माना जाता है कि हर दिन एक नक्षत्र होता है और उस नक्षत्र को आप अलग-अलग बारह पार्ट में बांट देंगे तो वो हर राशि के खाते में ढाई या तीन नक्षत्र आते हैं। और ऐसे में लोगों की राशियों के हिसाब से, नक्षत्र के हिसाब से हर आदमी का एक नक्षत्र होता है, उसका व्यक्तित्व बनाया जाता है। ये सब खगोल विज्ञान और राशियों के हिसाब से ज्योतिष में होता है। इसको आप माने या ना माने ये अलग बात है, लेकिन वहाँ जो किसान जब भी इंतज़ार करते हैं कि जब भी ये हथिया या हस्त नक्षत्र आएगा तब बारिश अच्छी होगी, ये ऐसा होता है और ये कहा जाता रहा है हमेशा से। इसमें से कहा जाता है कि 27 नक्षत्र दरअसल पुराणों में लिखा गया है कि जो दक्ष प्रजापति हैं उनकी बेटियां हैं, उन्होंने चंद्रमा से शादी की थी, इसलिए जो एक रोहिणी नक्षत्र होता है जो सबसे ज़्यादा माना जाता है और आमतौर पर दिवाली के आसपास आता है, उसका श्राप लगा था चंद्रमा को और ऐसे में पूर्णिमा से इसका ताल्लुक होता है। तो ये ढेर सारी ऐसी चीज़ें हैं जो लोगों में, आम लोगों में चर्चा होती है, खगोल विज्ञानियों में चर्चा होती है, ज्योतिष वाले लोग चर्चा करते हैं। लेकिन जब आप अपनी नाकामी छुपाने के लिए इसका नाम लेते हैं, कितना भी हो बारिश हथिया नक्षत्र की वजह से होती है, हर साल होती है, इस बार ज़्यादा हो गई, लेकिन आपका जो ड्रेनेज सिस्टम है, आपका जो सीवेज सिस्टम है, वो क्या कर रहा था? ऐसे में केंद्रीय मंत्री और चीफ मिनिस्टर अगर नक्षत्र को दोषी ठहराते हैं, समय से अगर नहीं मांगते, जैसे उन्होंने बाद में एयरफोर्स की मदद मांगी, वो पहले भी मांगी जा सकती थी, पहले से तैयारियां होती, आप तैयार नहीं थे, आपको ये मानना चाहिए था, ना कि किसी नक्षत्र को दोषी ठहराना। बाकी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए India News, सब्सक्राइब करें खबर। Thank you, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।